मैंने मेरे पिछले वीडियो में आपसे बात करी थी जिसमें मैंने कहा था कि सरकार क्राइसिस वाली सिचुएशन में किसी के लिए कुछ भी नहीं कर सकती। अब ये क्राइसिस ऐसा नहीं है कि यार एक ग्लोबल पैंडमिक हुआ तभी क्राइसिस है। क्राइसिस कभी भी आ सकती है। क्राइसिस पर्सनल लेवल पर भी आ सकती है। क्राइसिस या बुरा वक्त ऐसा भी हो सकता है जो कि आपको आपकी इंडिविजुअल सिचुएशन के लिए हो सकता है, और इसी के लिए पैसा बचाना, एक emergency fund क्रिएट करना बहुत ज़रूरी है। जब आप एक emergency fund क्रिएट कर लेते हैं तो आप बहुत सारी प्रॉब्लम से दूर हो जाते हैं, आपको बहुत सारी प्रॉब्लम की चिंता नहीं होती, और वो emergency fund आपको छः महीने, आठ महीने, साल भर जितना भी वक्त आप उस emergency fund के लिए बनाते हैं या जितने वक्त के लिए वो emergency fund बनाते हैं, उतने वक्त आपको पैसे से जुड़ी हुई प्रॉब्लम से दूर रख लेता है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएंगी, लेकिन पैसे से जुड़ी हुई प्रॉब्लम कम हो जाएंगी या सॉल्व हो जाएंगी, और इस वजह से आप अपनी क्राइसिस को बहुत अच्छी तरीके से डील कर सकते हैं, उस क्राइसिस से बाहर आ सकते हैं। और जो एक बहुत बड़ी समस्या हो सकती थी, जो एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो सकता था, वो सिर्फ एक इशू बन के रह जाता है और आप अपनी लाइफ को बहुत अच्छी तरीके से मैनेज कर लेते हैं। इसीलिए मैं आपसे कहता हूँ कि आपको अपने लिए एक emergency fund बनाने की ज़रूरत है, और आज हम इसी बारे में बात करेंगे। आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको अपने लिए एक emergency fund बनाना है, emergency fund बनाना ज़रूरी क्यों है और इसमें कितना पैसा रखना है और इसी तरीके की और बातें। अब हम बात करें emergency fund क्या है, तो ध्यान रखिएगा, emergency fund नाम से ही पता चल रहा है, सिर्फ और सिर्फ इमरजेंसी में काम आने वाला फंड। ऐसा अमाउंट जो आप किसी ऐसी सिचुएशन में बाहर निकालेंगे जब ये लाइफ और डेथ का मैटर है, जब ये आपके सर्वाइवल का, आपके परिवार के सर्वाइवल का मैटर हो गया। ये नहीं होना चाहिए कि बीवी बोले मेरी नेल पॉलिश ख़त्म हो गई और पैसे नहीं है घर में, तो आप इस फंड में से पैसे निकाल करके ले आओ, या आप बोले मेरा फ़ोन टूट गया है और मैं इस फंड में से पैसे निकालूं और लेकर के आ जाऊं। बिल्कुल नहीं। आपको इस फंड में से पैसे तब निकालना है जब आपकी इनकम के सारे के सारे सोर्सेज बंद हो गए हैं और आपके लिए दाल रोटी सब्जी की भी दिक्कत हो गई है। जब ये चीज़ों के लिए आपको अपने लिए एक emergency fund बनाना है, तो इस बात का बहुत ध्यान रख लीजिएगा। और ये भी ध्यान रख लीजिएगा, इस फंड को आपको लाइफ टाइम तब तक नहीं निकालना है जब तक इमरजेंसी ना आए। पूरी लाइफ नहीं आए तो पूरी लाइफ मत निकालिए। तो ये चीज़ ध्यान में रखते हुए इस फंड को क्रिएट करना है। ये पहली बात है जो आपको समझने की ज़रूरत है। अब जो अगला सवाल आता है वो ये है कि emergency fund में कितना पैसा होना चाहिए। तो इसका जवाब आपको खुद तय करना है, लेकिन मैं आपसे ये कहूँगा कि इतना पैसा रखने की कोशिश करिए जो आपके घर की छः महीने से साल भर तक की ज़रूरतों को पूरा कर सके। मतलब अगर आपकी जो बेसिक नीड्स हैं, बेसिक नीड्स मतलब फिर से वही बोलूँगा, रोटी, कपड़ा, मकान, शिक्षा आपका ट्रांसपोर्टेशन और इलाज। ये छः चीज़ों को छोड़ करके कोई भी बेसिक चीज़ में नहीं आती, कोई भी नेसेसिटी नहीं है। तो इन नेसेसिटीज़ के लिए आपको कितना पैसा लगता है, आप एक लिस्ट बनाइए, आप अपने कागज़ पर लिखना शुरू करिए कि महीने का राशन कितना लगता है, किराया कितना लगता है, फीस कितनी जाती है। और ऐसी एक लिस्ट बनाने के बाद में मान लीजिए कि आपको आठ हज़ार रुपये महीने का ये बन रहा है, तो आपके हिसाब से छः महीने का हुआ अड़तालीस हज़ार रुपये और एक साल का करीब करीब एक लाख रुपए। तो अगर आप ये एक लाख रुपए इकट्ठे करके रख लेते हैं तो आपके लिए लाइफ टाइम की एक प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। और इसको आप बैंक में रख देंगे तो कुछ ब्याज मिलता रहेगा जो कि इन्फ्लेशन के साथ में आपको एक बैकअप देता रहेगा। और अगर फिर भी मान लीजिए कि आपकी लाइफस्टाइल चेंज होती है, आपकी लाइफस्टाइल मान लीजिए आज आठ हज़ार रुपये महीने के खर्च वाली है, कल को यही पंद्रह हज़ार रुपये की हो गई, तो आपको अपना emergency fund उस हिसाब से बढ़ा लेना है। तो आपकी जो बेसिक नीड्स हैं उसके हिसाब से आप देखिए कि आपको छः महीने से साल भर तक का emergency fund बनाना है और उतना ही अमाउंट इस खाते में जमा करके रखना है। तो ये दूसरी बात है जो आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। अब आप कहेंगे कि सर आपने कह तो दिया कि emergency fund क्रिएट कर लो, लेकिन हलवा है क्या एक लाख रुपए इकट्ठे कर लेना? तो बिल्कुल हलवा नहीं है, लेकिन मुश्किल भी नहीं है और नामुमकिन तो बिल्कुल नहीं है। देखिए, आपको करना सिर्फ इतना सा है कि आप थोड़ा सा हाथ सिकोड़ करके चला लीजिए। इस वक्त भी आप बहुत कम खर्च कर रहे होंगे, तो आप अपने खर्चों को ऐसे ही कम रहने दीजिए और कोशिश करिए कि अपनी आमदनी का जो भी पैसा आ रहा है उसमें से बीस परसेंट पच्चीस परसेंट पैसा आप बचाते जाइए। और ये जो emergency fund है इसको आपको क्रिएट करने के लिए कोई ऐसा नहीं है कि यार बहुत लंबा वक्त लगेगा। अगर आपके जो बेसिक नीड्स हैं, बेसिक खर्चे हैं वो दस हज़ार बारह हज़ार रुपये हैं, तो मुझे यकीन है कि आपकी आमदनी कम से कम पच्चीस हज़ार रुपये होगी। चाहे कोई कुछ भी कहे, आमदनी और बेसिक खर्चे हमेशा ही एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं। अगर आपकी आमदनी ज़्यादा है तो आपके बेसिक खर्चे ज़्यादा रहेंगे, और अगर आपके बेसिक खर्चे ज़्यादा हैं तो आपकी आमदनी ज़्यादा रहेगी। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखने की ज़रूरत है। तो आपको करना यह है कि अपनी लाइफस्टाइल में थोड़े से कट्स लगाइए, थोड़ा सा जो है रिड्यूस करिए और 20 परसेंट से 25 परसेंट पैसा हर महीने जमा करना शुरू कर दीजिए। जब आप 20 परसेंट से 25 परसेंट पैसा हर महीने जमा करना शुरू कर देंगे अपनी लाइफस्टाइल को कट करके, तो छः महीने, आठ महीने, साल भर में आप छः महीने का एक बैकअप बना लेंगे। और एक बार आपके पास में छः महीने का बैकअप बन गया तो फिर आपकी लाइफ में आपको ये प्रॉब्लम नहीं होगी कि यार और अपनी लाइफस्टाइल चेंज हो गई तो अब क्या करना है। थोड़ा सा पैसा और निकाल करके उसमें डालना है अगले साल, अगले साल, अगले साल, और आप अपनी लाइफस्टाइल को मैनेज करते रहेंगे, बैकअप भी उतना क्रिएट रहेगा। तो यही एक तरीका करना है। और पैसे कैसे मैनेज करना है, पैसे कैसे बचाना है, इस बारे में मैंने बहुत सारे वीडियोज़ बनाए हैं, तो आप आई बटन से देख सकते हैं और अगर आप चाहें तो प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। बहुत सारे वीडियोज़ हैं चैनल पर, आप ज़रूर देखिएगा उनको। तो आपको पैसे बचाना समझ में आ जाएगा, पैसे को बढ़ाना समझ में आ जाएगा। तो ये भी ज़रूरी है जो आपको करना है अपना emergency fund क्रिएट करने के लिए। एक और सवाल जो मुझसे अक्सर ही जब मैं emergency fund की बात करता हूँ तो लोग करते हैं कि सर इस पैसे को आखिर हम इस्तेमाल कैसे करें, कब करें, कब हमको लगना चाहिए कि यार ये इमरजेंसी है सच में। तो देखिए, जो बेसिक नीड्स की मैंने बात करी, अब मान लीजिए आपकी जॉब छूट गई है, आपका पैर टूट गया, आप किसी कारण से नौकरी पर नहीं जा पा रहे हैं और आपके घर की आमदनी बंद हो गई, तो वो इमरजेंसी है। हम ये मान लेते हैं कि यार किसी ऐसी सिचुएशन में आप फंस गए जहाँ पर आपके पास में ये ऑप्शन ही नहीं है कि आप खर्च ना करें, और अगर आप अपने emergency fund से पैसा नहीं निकालते तो आपको कर्ज लेना पड़ेगा, तो उस जगह पर आप अपना emergency fund इस्तेमाल कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए कि किसी एक व्यक्ति के घर में उनके पिताजी की तबीयत ख़राब हो गई और वो बंदा शहर में रहता है, पिताजी गांव में रहते हैं, और यहाँ से गांव जाने के लिए कुछ पैसे चाहिए, गांव में इलाज के लिए भी पैसे चाहिए पिताजी के लिए, और अभी आपके पास में पैसे नहीं हैं। अब आपके पास में दो ऑप्शन है, या तो आप अपना emergency fund निकाल लीजिए या फिर आप किसी से कर्ज लीजिए। तो ऐसी सिचुएशन में कर्ज लेना समझदारी नहीं है। ऐसी सिचुएशन में आप अपने emergency fund को निकाल सकते हैं, उस फंड से अपने लिए खर्चे कर सकते हैं, पिताजी का इलाज करा सकते हैं, वहाँ जा सकते हैं, या जो भी ज़रूरी चीज़ें हैं वो कर सकते हैं। उनको करने के बाद में आप वापस आइए, फिर से अपना emergency fund बनाना शुरू कर दीजिए। तो ये आपको तय करना है कि इमरजेंसी क्या है, लेकिन ध्यान रखिए फ़ोन, शर्ट, नेल पॉलिश और होटल में खाना, ये चीज़ें emergency fund में नहीं आती। तो ये आप खुद तय करिए कि हाँ ये सच में इमरजेंसी है या नहीं है। अगर किसी जगह पे सच में इमरजेंसी है तो जगह पर इस्तेमाल कर लीजिए, और अगर किसी जगह पर सिर्फ वांट्स में आ रहा है तो वहाँ पर emergency fund को किसी भी कंडीशन में इस्तेमाल मत करिए, ताकि आप अपनी लाइफ को बेहतर बना सकें। Emergency fund की जब बात होती है तो कई बार मुझसे लोग एक सवाल और भी करते हैं कि सर इस emergency fund को हम बैंक में रखने की बजाय अगर कहीं पर इन्वेस्ट कर दें तो क्या होगा? अगर हम इन्वेस्ट कर देंगे तो हमें दस परसेंट बीस परसेंट का रिटर्न मिलेगा, हमको ज़्यादा पैसे मिलते रहेंगे, हमारा फंड भी बढ़ता रहेगा। डेफिनेटली ऐसा हो सकता है, लेकिन ध्यान दीजिएगा, मैंने कहा हो सकता है, ये भी हो सकता है कि आपके सारे के सारे पैसे डूब जाएं। देखिए ध्यान रखिए, जो आप इन्वेस्ट करना है, मैं इन्वेस्ट करने से मना नहीं कर रहा हूँ, आपको इन्वेस्ट करना है, लेकिन पहले अपना emergency fund बनाने के बाद में। Emergency fund आपका एक सेफ्टी नेट है। आपने सर्कस में देखा होगा कि जो सर्कस के कलाकार होते हैं वो ऊपर हवा में कई करतब करते हैं, कई कलाकारियाँ करते हैं, लेकिन नीचे एक जाल बिछा रहता है ताकि अगर वो अपनी कलाकारी में फेल हों, ताकि वो अगर अपनी कलाकारी में फेल हों तो नीचे उनको एक सेफ्टी नेट मिला रहे, वो एक सुरक्षित दूरी पर बने रहें, वो सुरक्षित रहें। ऐसा ही आपको भी करना है। ये जो emergency fund है ये आपका सेफ्टी नेट है, और इस emergency fund के बाद में जितना पैसा आप इन्वेस्ट करेंगे वो सब कुछ वो करतब होंगे, वो कलाकारियाँ होंगी जिसके लिए आपको तालियां मिलेंगी, जिसके लिए आपको रिटर्न्स मिलेंगे। तो ध्यान रखिए, emergency fund को बिल्कुल अलग रखना है अपने इन्वेस्टमेंट फंड से। इन्वेस्टमेंट करना है लेकिन पहले emergency fund बनाने के बाद में, ये भी ध्यान रखने वाली बात है। और जो आखिरी बात emergency fund के बारे में मुझसे लोग पूछते हैं वो ये है कि सर अगर मान लीजिए कभी हमें इमरजेंसी की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, कभी हमारे सामने emergency fund को इस्तेमाल करने की ज़रूरत आई ही नहीं, तो हम क्या करें?
तो कुछ मत करिए, आप उस emergency fund को ज़िंदगी भर वहाँ रखे रहने दीजिए। जब आप रहेंगे तो आपके काम आएगा, नहीं तो आपकी संतान के काम में आएगा। और ये emergency fund जो होता है ये आपको ज़्यादा रिस्क लेने की आज़ादी देता है। ज़्यादा इन्वेस्ट को आप रिस्क लेकर के कर सकते हैं। आप मुझे बताइए, सर्कस के ही एग्जाम्पल लेते हैं। अगर जो सर्कस के कलाकार हैं वो अनोखे करतब करते हैं, लेकिन उनको ये मालूम ना हो कि यार नीचे एक जाल बिछा है, वो उस जाल को हटा दें, तो क्या वो उतने ही कॉन्फिडेंस के साथ में उस करतब को कर पाएंगे? उनके दिमाग के एक कोने में हमेशा ये डर बना रहेगा कि यार कहीं गिर गए तो क्या होगा। ऐसा ही आपके साथ में भी होगा। अगर आप एक emergency fund बना करके रखते हैं तो आप अपने इन्वेस्टमेंट में ज़्यादा से ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं। आपको मालूम है कि यार छः महीने साल भर तो मैं निकाल लूँगा, आज सारे पैसे बर्बाद हो जाएं तो भी कोई दिक्कत नहीं, स्टॉक में लगाए हैं सारे पैसे चले जाएंगे कोई भी दिक्कत नहीं, फिर से कमा लूँगा, छः महीने मेरे पास में है, छः महीने परिवार का पालन पोषण करना दिक्कत नहीं है। तो ये जो चीज़ें हैं, आप इस बात के लिए ज़रूरी है कि emergency fund को बना रहने दीजिए। और दूसरी बात ये है emergency fund की कि कभी ना कभी कोई ना कोई इमरजेंसी आनी ही है। इस बात का मैं आपको लिख करके कह सकता हूँ, क्योंकि आपकी लाइफ बहुत लंबी है, लाइफ बहुत लंबी है, कॉम्प्लिकेशन बहुत सारे होते हैं, कभी ना कभी इमरजेंसी आएगी और जब वो इमरजेंसी आएगी तो ये emergency fund आपकी लाइफ को बहुत ईजी बना देगा। तो इसी के लिए कभी भी अपने emergency fund को खर्च मत करिए, और अगर एक बार खर्च हो गया तो फिर से बनाइए, और जितनी बार अपने emergency fund को खर्च करें उतनी बार फिर से बनाइए, बनाते रहिए खर्च अगर होता है तो, ताकि आप कभी भी किसी प्रॉब्लम में ना फंसें। तो उम्मीद करता हूँ कि अब आप emergency fund के इंपॉर्टेंस को समझ गए होंगे, आप पैसे के इंपॉर्टेंस को समझ गए होंगे, और आप अपने लिए एक emergency fund बना करके अपनी लाइफ को बेहतर बनाएंगे, अपनी लाइफ में सफलता और खुशियाँ लेकर के आएंगे। अभी के लिए इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलता हूँ। तब तक अपना प्यार और वक्त देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।